Hello YouTube family, good morning. कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Anamika lifestyle blog में। तो फ्रेंड्स, पिछले ब्लॉग में जिनका पहला लाइक कमेंट आया था उनका नाम है नॉलेज। तो नाम तो नहीं मालूम, नाम उन्होंने मुझे एक बार बताया था लेकिन ना मैं भूल गई हूँ। तो नॉलेज जी, अगर आप मेरा ये वाला ब्लॉग देख रहे हैं तो प्लीज़ आप ना अपना रियल नाम मुझे कमेंट में मतलब बता दीजिएगा ताकि मैं आपके नाम से आपका नाम ले सकूँ। तो चलिए, thank you so much आपका कमेंट करने के लिए। और जो लोग नए जुड़ते हैं मेरे channel par, please mere channel को subscribe कर लीजिए। और जो रेगुलर मेरा ब्लॉग देखते हैं तो प्लीज़ आप लोग लाइक कमेंट ज़रूर से किया कीजिए ताकि मुझे पता चले कि मेरे कितने फैमिली मेम्बर्स हैं और कहाँ कहाँ से हैं। यहाँ सुबह का टाइम हो रहा है फ्रेंड्स, सुबह का नाश्ता बना है और अभी नाश्ते में ना मैं बनाई हूँ मक्के वाली रोटी। तो यहाँ मैंने एक ही अभी निकाला हुआ है और फिर ना निकालूंगी यहाँ पे, इसको निकाल के अभी दे लूँ हस्बैंड को। और मक्के की रोटी सेकने में ना बहुत टाइम लगता है, तो इसीलिए ना मुझे जब भी बनाती हूँ और जिस दिन मुझे बनाना रहता है ना उस दिन लेट ही हो जाता है। तो आज भी ना मुझे लेट हो गया है, उठी भी मैं बहुत लेट से हूँ क्योंकि रात में ना कुहू के पैर में दर्द हो रहा था तो बहुत टाइम तक तो मैं जगी ही थी। बीच बीच में उठ के बैठ जा रही थी, कुहू बहुत रोने लग रही थी तो उसको पैरों में ना फिर मालिश करना पड़ रहा था। तो मैं इसी वजह से अच्छे से नींद मेरी पूरी नहीं हो पाई रात में। और सुबह जो नींद आई ना वो थोड़ी लेट से मेरी आँख भी खुली, हस्बैंड भी मेरे नहीं उठाया कि रात में जगी थी तो छोड़, मतलब जगी थी मैं इसलिए छोड़ दिए। तो फिर अभी ना मुझे लेट हो गया है और ये पहली रोटी है मेरी। और जब लास्ट लास्ट टाइम लेट होने लगा ना तो मैंने फ्लेम जो गैस का है वो बढ़ा दिया, जिस वजह से घी है ना बिल्कुल धुआं धुआं सा हो जाता है। तो पहली ही रोटी मैंने निकाला और उनको ले जाकर मैं दे दे रही हूँ अभी। और साथ में मैं टमाटर की चटनी बनाई हूँ, तो अभी और बचा हुआ है मैं अपने लिए बनाऊँगी। जैसे कि दो रोटी हस्बैंड खा लेते हैं, दो रोटी मैं खाती हूँ, तो चार तो हो जाएगा। वैसे जो गेहूं के आटे की रोटियां होती हैं वो चार चार हम दोनों लोग खाते हैं, लेकिन ये मक्के वाली है तो थोड़ी मोटी होती है तो ये तो दो दो खा लेते हैं। वैसे अगर गेहूं के आटे की रोटी इस तरह से बनाएं तो उतना नहीं खिलाएगा, लेकिन ये मक्के वाली ना घी में बनाओ तो बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। और थोड़ा सा जब इसको सेकने के बाद इसको एकदम कुरकुरा सा किया जाता है तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो मुझे भी पसंद है, हस्बैंड को भी पसंद है। तो ये लास्ट पैकेट बचा हुआ था तो मैंने सोचा कि चलो इसको भी बना के ख़त्म करूँगी ताकि अगले महीने फिर से मैं मंगाऊँ। तो यहाँ पे पहली रोटी बना के दिया है, दूसरी वाली बन रही है।
और आज ना मुझे अपने रूम का क्लीनिंग भी करना है, deep cleaning. तो आ, क्या था ना कि जैसा भी इधर मेरा तबीयत ख़राब था तो अच्छे से मैं रूम को अच्छे से क्लीन नहीं कर पा रही थी चीज़ों को, क्योंकि तबीयत ख़राब रहने पे ना क्या होता है कि मन नहीं करता और बस घर का काम जो घिस पिट के जिस तरह से चलता है, जो कि काम ज़रूरी है वो मैं कर रही थी, बाकी सब ऐसे ही था। तो अभी ना थोड़ा सा तबीयत सही हुआ है तो जैसे घर को देख रही हूँ ना कहीं कहीं कुछ गिर गया है और थोड़ा जगह यहाँ वहाँ गंदा, तो फिर ना मन नहीं मान रहा है। ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा क्लीन कर दूँगी तो फिर ना अच्छा हो जाएगा। और तबीयत ठीक रहे ना तो घर तो ऐसे भी गंदा पसंद आता नहीं किसी को भी, कोई भी लेडीज़ हो अपने घर को साफ़ सुथरा ही देखना चाहती है। तो वैसे मैं अभी सोच भी नहीं रही थी क्लीन करने के लिए, क्योंकि अभी ना चार सितंबर को कुहू का बर्थडे है, तो मैंने सोचा था कि जैसे उसका बर्थडे नज़दीक आ जाएगा ना उस टाइम करूँगी, या फिर जैसे हम लोगों को अक्टूबर में घर जाना है तो चार अक्टूबर को हम लोग यहाँ से निकल जाएंगे। तो मैंने सोचा था कि छब्बीस सत्ताईस अक्टूबर तक घर को जो है अच्छे से क्लीन कर लूँगी मैं, क्योंकि फिर दीपावली टाइम हम लोग यहाँ पे तो रहेंगे नहीं, हस्बैंड मेरे यहीं रहेंगे, तो ज़ाहिर सी बात है हस्बैंड रहेंगे तो घर साफ़ सुथरा रहना ज़रूरी है। तो मैंने इसीलिए सोचा था कि अच्छे से ना दिवाली वाली जो क्लीनिंग होती है वो मैं अच्छे से करूँगी घर का। अभी छोड़ दी थी मैंने, मैं इसीलिए छोड़ दी थी, और लेकिन फिर सोच रही हूँ कि नहीं चलो थोड़ा थोड़ा भी कर लूँ, अभी तो टाइम है, एक डेढ़ महीने टाइम है जाने में, तो इसीलिए चलिए आज मैं करूँगी थोड़ा सा घर को क्लीन। और यहाँ पर मैंने नाश्ता बना के नाश्ता कर लिया और उसके बाद सारे बर्तन भी मैंने लगा दिए हैं, धोए हुए सुबह के बर्तन थे, और चावल और दाल चढ़ा दिया है बनने के लिए। और अभी मैं बाहर आई हूँ, देखिए बाहर का मौसम, हल्की हल्की सी बारिश हो रही है, बहुत तेज़ नहीं, हल्की सी बारिश हो रही है, फिर रुक रही है, फिर हो रही है। और अभी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम ये भी हो गई है ना कि सैटरडे को पानी चलता है, जैसा कि आप लोगों को पता है एक सप्ताह का जो पानी होता है ना लास्ट दिन सैटरडे को होता है, और संडे एक दिन ऐसा रहता है जिस दिन पानी नहीं चलता। तो संडे को, सैटरडे को भी पानी उतने अच्छे से चला नहीं था, पाँच सौ लीटर का मेरा एक टंकी है वो भी अच्छे से भरा नहीं था। तो सैटरडे संडे हम लोगों ने किसी तरह से किया काम, और मंडे को सोचा था कि पानी आएगा, रक्षाबंधन था मंडे को, लेकिन मंडे को भी पानी नहीं आया और संडे को मैंने सारे कपड़े धो दिए थे। तो फिर ना रक्षाबंधन जिस दिन था उस दिन भी मैं बता रही हूँ मैंने कपड़े भी नहीं नहीं धोए थे, बस पोछा लगाई थी, खुद नहाई और कुहू को नहलाई थी, यही उम्मीद में कि पानी आएगा, लेकिन पानी अभी मतलब पानी जो है आया ही नहीं। और ये जो ब्लॉग आप लोग देख रहे हैं ये जो है ट्यूसडे का है और अभी तक पानी नहीं आया हुआ है। पानी मेरे पास थोड़ा सा भी बचा नहीं है। मैंने बाहर में ना बाल्टी भी लगा रखा था, एक एक बूंद पानी हो रहा था उसी में कि किसी तरह से जमा हो जाए पानी, लेकिन पता नहीं क्यों अभी जो है ना बारिश वाला पानी भी इस साल बिल्कुल भी नहीं हो रहा। एक सालों में मौसम इस तरह से बदला है कि मैं क्या बताऊं। अगले साल मैं जब रहती थी ना, नीचे एक क्वार्टर था, वहाँ पे पानी नहीं पहुँच पाता था और वहाँ पे मैं यही जो बारिश वाली पानी होती है ना, उसी से मेरा सारा काम होता था और इतने अच्छे से हो जाता था, कभी भी पानी घटता नहीं था। हमेशा जो था दिन में एक बार तो बारिश ज़रूर होती थी और बहुत ज़ोरदार वाली बारिश होती थी, लेकिन इस बार एक हफ्ता ख़त्म हो जा रहा है लेकिन बारिश का नामो निशान नहीं हो रहा है। तो पता नहीं किस तरह से मौसम बदलते जा रहा है। और चलिए अभी देखती हूँ, बारिश तो है हुआ नहीं है और पानी भी अभी तक नहीं आया है, लेकिन पता नहीं, पता भी नहीं चल रहा है कहाँ पे कुछ ख़राब हुआ है या क्यों नहीं आ रहा पानी। तो अभी रूम का मुझे क्लीनिंग करना था, तो वैसे तो सारा काम रूम में जो क्लीनिंग वाला है सूखा करने वाला ही है, पानी वाला नहीं है। तो चलिए अभी मैंने सोचा चलो जब पानी आएगा तब बाकी का काम होगा, जो कपड़े धोने का होता है वो, बर्तन वगैरह धोने का, पोछा ये सब। लेकिन जब तक पानी नहीं आया है तब तक ना मैं रूम को क्लीन कर लेती हूँ। तो यहाँ पे अभी सबसे पहले तो काम बिस्तर वाला ही करूँगी, क्योंकि बिस्तर साफ़ कर लेती हूँ ना तो मुझे समझ आता है कि कौन सी चीज़ें किधर से कैसे साफ़ करनी है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे साफ़ कर लूँगी। और पूरा रूम आप सभी ने देखा ना कैसे को बिखेर करके पूरा रखी है। अभी सुबह में मैं कुछ भी नहीं की थी, बस फटाफट से उठ के बस एक बार झाड़ू लगाई, उसके बाद बर्तन धुले और फिर मैं डायरेक्ट नाश्ता बनाने में लगी थी क्योंकि लेट हो चुका था। और बिस्तर वगैरह सारा कुछ ऐसे ही पड़ा हुआ था। और जैसे ही कुहू उठी अपना सारा खिलौना फैला करके पूरे घर में और सारे सामान को तहस नहस इधर उधर देख रहे हैं करके रखी है। तो पहले ना रूम की सफाई, बड़े इसी रूम में मुझे ज़्यादा टाइम लगता है, छोटे वाले रूम में तो कुछ है नहीं, बस एक जगह अलमारी पे हस्बैंड के थोड़े बहुत बुक्स वगैरह हैं और एक आ, मतलब पूजा का सामान जिस अलमारी में मैं रखती हूँ वो वाला, तो उसको साफ़ करने में ज़्यादा टाइम लगता नहीं और उसको मैं ऐसे भी कभी-कभी करते रहती हूँ क्योंकि वो सामने में पड़ता है, तो उसको मैं थोड़ा-थोड़ा तो रोज़ ही क्लीन कर लेती हूँ। तो पहले अभी मैं अपने बेडरूम में ही साफ़ करूँगी। और यहाँ पे मैं लगा रही हूँ बेडशीट, लेकिन आप लोग देख रहे हैं ना कैसे बदमाशी करती है ये, बिछाने ही नहीं देती मुझे। फिर जाके मुझे इसे शर्त लगाना, मतलब एक बोलना पड़ता है कि कुहू बिछाना तो बेटा मैं ये दूंगी या वो दूंगी, तब जा कर के मानती है। तो अभी मेरे पास ऑप्शन कुछ था नहीं, मैंने बोला कुहू बिछाने दो मुझे बेडशीट, मैं टॉफ़ी दूंगी, तब जाकर इसने बेडशीट बिछाने दिया है। और फिर उसके बाद मैंने बोला कि चलो मेरे साथ सारे खिलौने समेट के रखो अपने बैग में, उसके बाद मैं तुमको दूंगी। तो यहाँ पे लग गई है मेरे साथ। बच्चों को ना छोटी-छोटी चीज़ें सुबह मतलब जो है शुरू से ही सिखाना सही रहता है और ख़ास खास करके अगर लड़कियाँ हैं तो ज़रूरी है, क्योंकि देखिए पढ़ाई लिखाई के साथ साथ ज़िम्मेदारियाँ भी अपने हिसाब मतलब जिस टाइम जो एज है उस हिसाब उस एज के हिसाब से ज़िम्मेदारियाँ सीखना भी ज़रूरी होता है। तो मैं इसको हमेशा बोलती हूँ, कुहू जब भी तुम खेलती हो ना तो अपने खिलौनों को समेटा करो। और वैसे तो अभी बहुत बच्ची है, कर नहीं पाती, लेकिन मैं करने लगूँ तो साथ में करती है। और मैं इसको हमेशा ही बोलती रहती हूँ कि जब भी तुम खेल लेती हो तो अपने खिलौनों को अपने बास्केट में डाल दिया करो। तो साथ में लगकर हम दोनों माँ बेटी ने सारे खिलौनों को समेट लिया है। उसके बाद अब क्लीनिंग का काम आता है। तो यहाँ पे ना कल ही मैंने देखा था टीवी के पीछे में बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है, मतलब हल्की हल्की सी धूल आती है ना और सारा गंदा हो जाता है। तो आगे के साइड में तो मैं हमेशा ही क्लीन करते रहती हूँ क्योंकि आगे साइड है दिख जाता है, लेकिन पीछे वाला नहीं दिख पाता।
तो बीच बीच में ये सारी सफाई भी ज़रूरी होती है। आगे के साइड में करिए और पीछे में ना करने से फिर क्या है ना, जितने भी पीछे के साइड में रहता है ना जाली टाइप का, वो अब फिर ना बंद हो जाता है। तो इसीलिए मैंने सोचा चलो आज अच्छे से सारा कुछ क्लीन कर लेती हूँ, फिर कुहू के बर्थडे के टाइम फिर नहीं करूँगी, उसके बाद करूँगी, ताकि जाने से पहले का जो साफ़ सफाई है वो हो जाए। तो यहाँ पर अभी मैं सबको गीले कपड़े से पीछे के साइड में पोंछ रही हूँ और यहाँ का दीवार थोड़ा ज़्यादा गंदा होता है, तो इसको दीवार को भी मैं ऐसे ही हल्के से गीले कपड़ों से पोंछ लूँगी। और यहाँ पे मैंने कॉलिन लिया है और ये कॉटन का कपड़ा लिया है और टीवी को बस ऐसे ही कॉलिन को स्प्रे करके और पोंछ देती हूँ तो एकदम साइन आ जाता है। चीज़ें हमारे पास अगर नई हो, पुरानी हो, जैसे भी हो, अगर हम उसको मैनेज करके रखते हैं ना, उन चीज़ों की मतलब रेगुलर सफाई करते रहें तो चीज़ें जो हैं लंबे टाइम तक अच्छा भी रहती हैं और साइन भी करती हैं, मतलब नए जैसा बना रहता है। आप लोग मेरा घर देख ही रहे ना कितना पुराना सा है। तो ऐसे तो मुझे कुछ भी मन नहीं करता है इस घर में, क्योंकि कितनी भी साफ़ सफाई कर लूँ ना अच्छा लगता ही नहीं है, लगता ही नहीं है कि मैंने कहीं से साफ़ किया है। लेकिन क्या है कि चीज़ें जो हैं वो सारी साफ़ सुथरी रहती हैं। और अगर जैसे अभी मैं कर रही हूँ, अगर पहले से जो लोग रहते थे वो लोग करते तो इतना ज़्यादा टूटा फूटा नहीं रहता, रिपेयर करते रहते या फिर घर को रखते मैनेज करके। जैसे बोर्ड वगैरह इतना ज़्यादा गंदा है ना यहाँ का, ये तो मैंने नया लगवाया है और मैं हमेशा इसको पोंछते रहती हूँ। थोड़े भी गंदे होते हैं तो मैं पोंछ देती हूँ ताकि जो भी इसका जो गंदा है इसके ऊपर हट जाए और ये हमेशा जो है बना रहे इसका साइन और लंबे टाइम तक जो है टिका रहे, अच्छा रहे। चीज़ों को लॉन्ग टाइम तक मतलब अच्छा रखने के लिए ये चीज़ें हमें करनी पड़ती है। ऐसे पता नहीं चलता कि ज़्यादा गंदा है, लेकिन वही क्या है कि धीरे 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 ना वो फिर बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है। और अगर हम उसको रेगुलर साफ़ करते रहें तो फिर वो ना लंबे टाइम तक अच्छा बना रहता है। तो मैंने इस बोर्ड को साफ़ किया और तार जो था टीवी और डिश का वो ना बहुत ज़्यादा लटक जाता है, तो उसको भी मैंने एक कील लगा करके और दोनों को एक जगह कर दिया है। अभी के लिए तो फ़िलहाल वैसा ही ठीक है। और ये वाला जो रेक है जिस पे मैं अपना सारा सामान रखती हूँ, तेल वगैरह, पाउडर वगैरह, सिंदूर बिंदी जो भी है सब कुछ इसी में रहता है। तो इसको भी मैंने साफ़ किया था कल ही, तो बस उसको ना जो उसका ये है रेक है उसको साफ़ नहीं किया था, तो साइड से मैंने उसे भी पोंछ दिया है। और ये आईना है जो कि हर एक दिन गंदा होता है, क्योंकि इसमें मैं भी अपना चेहरा देखती हूँ, कुहू भी देखती हूँ, सॉरी कुहू भी देखती है, और इसके पापा अपना जो भी शेविंग वगैरह है इसी से करते हैं, तो वो गंदा ज़्यादा होता है तो उसको तो दो से तीन दिनों में ही साफ़ करना पड़ता है। तो उसको भी मैं कॉलिन से ही साफ़ करती हूँ। उसके साइड में लकड़ी का जो बनाया हुआ है ना फ्रेम, तो वो चमक सा जाता है, एक तो शीशा भी चमक जाता है और वो भी एकदम चमकता रहता है हमेशा। ये टेबल जो है कि स्टडी टेबल है मेरे हस्बैंड का, इसी पे वो पढ़ाई करते हैं। और कुहू का ये खेलने का एक मतलब समझिए खिलौना भी है, तो इसको कुहू ज़्यादा गंदा करती है, तो इसको भी बीच बीच में मुझे पोंछना पड़ता है। इसको भी मैं कॉलिन से पोंछती हूँ और एक बार कॉलिन से पोंछ दूँ ना तो पूरा उसमें भी साइन आ जाता है। कॉलिन से साफ़ करने में चीज़ों को यही रहता है ना कि एकदम चमकने लगेगा। ऐसे हम कितना भी कपड़े से झाड़ ले पोंछ ले, लेकिन वो शाइन नहीं आता जो कि कॉलिन से आता है। तो हल्का सा कॉलिन डाल के साफ़ कर देने से एक जो है चमक आ जाती है और चीज़ें नई जैसे दिखने लगती है। तो इसके बाद इधर का अलमारी आ गई हूँ साफ़ करने के लिए। ये अलमारी बहुत ज़्यादा गंदा है, जैसे लकड़ियाँ जो है ना बहुत ज़्यादा गंदी हो गई हैं, क्योंकि हम मेरे से पहले या जो मेरे से पहले थे उनसे भी पहले बहुत सारे लोग इसमें रहे हैं। तो क्या है ना कि लोग साफ़ सुथरा नहीं करते होंगे उस तरह से, तो फिर क्या है कि सारा जो है ना एक दाग जैसा बन गया पूरी लकड़ियों पे और वो अजीब सा दिख रहा है। मैं छुड़ाने की भी बहुत कोशिश की, लेकिन जब दाग गहरा हो जाता है ना तो फिर छूटता नहीं। और अभी तो चीज़ें भी मेरे पास सामान भी जो है सब रखा हुआ है, तो लंबा टाइम दे भी नहीं सकती मैं इसको साफ़ करने के लिए। लेकिन अभी जैसा भी मेरा घर है मैं इसको साफ़ सुथरा और मैनेज करके रखने की कोशिश करती हूँ, ताकि जब तक मैं इसमें रहूँ ये इस तरह से बना रहे और ज़्यादा दिक्कतें ना हो। तो यहाँ पे सारा अलमारी बुक वगैरह जितना था सामान छोटे छोटे जो मेरे रहते हैं ऊपर में ही रख देती हूँ मैं, तो सारा साफ़ कर लिया है मैंने। और नीचे के साइड में इधर में गिर जाता है थोड़ा लकड़ी वाला, तो वैसे एक दो दिन में मैं साफ़ करते रहती हूँ, सूटकेस हटा के मैं साफ़ कर लेती हूँ। लेकिन आज जब मैं deep cleaning कर रही हूँ तो अच्छे से सारा हटा हटा के साफ़ करूँगी। और ये ग्रॉसरी वाला बैग है, तो इस पे ना लकड़ियों की वजह से ज़्यादा जो है ना दाने दाने बन के लकड़ियाँ जो हैं गिरती हैं। और इस ये जो देख रहे हैं ना जहाँ मैंने अभी झाड़ू लगाया लकड़ी का जो बनाया हुआ है, वो सारे पे तो इतने ज़्यादा आते हैं कि क्या बताऊँ। तो जब भी झाड़ू करती हूँ एक बार मैं ऐसे मार ज़रूर लेती हूँ इस पर, ताकि जो भी गिरा हो वो हट जाए। और नीचे के साइड में जो मेरा ये है बेड रखा हुआ है, उसके नीचे मैंने एक बैग रखा है जिसमें मैं जो भी मेरे रिजेक्ट कपड़े हैं मेरे कुहू के उनके पापा के, तो सारे मैं रखती हूँ। तो उस पर तो इतना ज़्यादा गिरता है कि मैं क्या बताऊँ। तो उसको भी उसी तरह से मैं एक से दो दिन में साफ़ करते रहती हूँ। हालांकि मैं सभी चीज़ें आप सभी से शेयर नहीं कर पाती, लेकिन ज़रूरी नहीं है सब चीज़ें शेयर ही हो जाए, क्योंकि घर में बहुत सारे काम हैं और हर समय तो कैमरा ऑन रख नहीं सकते। यहाँ पे देखिए साफ़ सफाई पूरे रूम की कर ली है मैंने, और अब ना पूरे अंदर से बेड के अंदर से मैंने सारा झाड़ू करके निकाला है। वैसे देखिए गंदगी ज़्यादा तो थी नहीं, लेकिन थोड़े बहुत ही थे जो कि उसी की वजह से मुझे लग रहा था और संतुष्टि नहीं हो रही थी इसलिए, क्योंकि ज़्यादा दिन हो गया था मुझे रूम की deep cleaning किए। और अब मैंने कर लिया है ना तो आराम से एक महीना तो चलेगा और आराम से मैं भी रहूँगी। पूरे रूम में झाड़ू करने के बाद और ये मेरा बचता है जो कि बेड है, और बेड के जिस तरफ हम लोग सिर करके सोते हैं ना, सारा डैमेज ही है, बहुत ख़राब है, लेकिन जैसा भी है मुझे इसे मैनेज करके मेंटेन करके रखना है अभी जितने टाइम मैं हूँ यहाँ पे। तो इसको अभी हम लोगों ने नया बेड लेने के लिए तो सोचा नहीं अभी, लेकिन जो है उसी को किसी तरह से मैं सोच रही हूँ कि रख लूँ, रखूँ ताकि चल जाए कुछ टाइम तक। इस पर कुहू दूध गिराती है, अपना खाने की चीज़ें गिरा देती हैं तो सारे दाग दाग से बन जाते हैं। और थोड़ा सा कॉलिन डाल के ऐसे साफ़ कर देती हूँ ना तो सारा निकल भी जाता है और एक अच्छी सी शाइन आ जाती है। तो यहाँ पे मैं पोंछ रही थी और कुहू देख रही थी, बोल रही थी मम्मी पानी मत गिराओ, यही बोल के वो अपना कार्डबोर्ड लिए है उसी में पानी को ना छान रही थी कि मम्मी पानी मत गिराओ, बिस्तर गंदा हो जाएगा। तो पूरा रूम का क्लीनिंग हो गया। उसके बाद ये कपड़े हैं जो कि मैंने संडे को ही धोया था, तो बाहर में ही था, सूखा नहीं था, बारिश हो रही थी हल्की हल्की, तो ऐसे ही मैंने बाहर में ही छोड़ दिया था क्योंकि हल्की सी अगर नमी रह जाए ना कपड़ों में तो स्मेल सी आने लगती है। तो आज अच्छे से सूख गया है सारा कपड़ा, तो मैंने रख दिया है इन सबको भी। और अभी यहाँ देखिए आ गई हूँ मैं खाना बनाने, नहाने धोने वाने के बाद सारा कुछ चावल दाल तो बन गया था, ये लास्ट मेरा भुजिया ही बचा था। आज के ब्लॉग के लिए बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ आज का ब्लॉग आप सभी को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, channel पर मेरे नए होंगे तो subscribe भी कर लीजिएगा। बहुत जल्द मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।